नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आरजी स्मार्ट क्लास में। आज हम CTET 2020 के लिए एनसीईआरटी के सिलेबस पर आधारित ईवीएस के महत्वपूर्ण प्रश्नों पर डिस्कस करेंगे। सीटेट एग्जाम में सभी प्रश्न एनसीईआरटी से ही पूछे जाते हैं, तो इसलिए इन प्रश्नों को आप ध्यान से पढ़िएगा। एग्जाम में आपको बिल्कुल ऐसे ही प्रश्न देखने को मिलेंगे। वीडियो बढ़िया लगे तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा और चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है कि कौन सी बीमारी दूषित जल पीने से फैलती है? ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं, टाइफाइड, स्कर्वी, एनीमिया या टेटनस। प्रश्न का सही उत्तर है option A typhoid. Next question है कि कौन सा प्रथम साहित्य स्रोत है? ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद या फिर अथर्ववेद। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऋग्वेद। भारत का जो सबसे प्राचीन वेद है वो है ऋग्वेद। अगला प्रश्न है कि वायुमंडल के निन्यानवे प्रतिशत भाग पर किन दो गैसों का विस्तार है? ओजोन एवं ऑक्सीजन, ऑक्सीजन एवं नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड एवं ओजोन या फिर आर्गन एवं ओजोन। सही उत्तर है ऑप्शन बी ऑक्सीजन एवं नाइट्रोजन। वायुमंडल के निन्यानवे प्रतिशत भाग पर ऑक्सीजन एवं नाइट्रोजन गैसों का विस्तार है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन स्वस्थ हड्डियों के लिए आवश्यक है? कैल्शियम एवं विटामिन डी, पोटेशियम एवं विटामिन के, कैल्शियम एवं विटामिन ई या फिर कैल्शियम एवं विटामिन सी। तो स्वस्थ हड्डियों के लिए जो सबसे आवश्यक है वो है कैल्शियम एवं विटामिन डी, और विटामिन डी जो है ये सूर्य के प्रकाश के द्वारा मनुष्य के शरीर को प्राप्त होता है। अगला प्रश्न है कि भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी का क्या नाम है? तो भारत में जो हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है वो कौन सी है? गॉडविन ऑस्टिन, माउंट एवरेस्ट, नंदा देवी या फिर कंचनजंगा। सही उत्तर है ऑप्शन डी कंचनजंगा, और ये सिक्किम में स्थित है। अगला प्रश्न है कि वायुमंडल की सबसे निचली परत का क्या नाम है? क्षोभ मंडल, समताप मंडल, ओजोन मंडल या फिर आयन मंडल। वायुमंडल की जो सबसे निचली परत है वो है क्षोभ मंडल। इसको अधोमंडल या संवहन मंडल भी कहा जाता है। मौसम संबंधी जितनी भी घटनाएं हैं वो सभी क्षोभ मंडल में ही संपन्न होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विटामिन सी की कमी से होने वाली बीमारी है स्कर्वी, बेरी बेरी, रतौंधी या फिर पोलियो। तो सही उत्तर है आपका option A scurvy. Vitamin C की कमी से होने वाली जो बीमारी है वो है स्कर्वी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान है जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान, हेमिस राष्ट्रीय उद्यान, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान या फिर कैबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। इसका पुराना नाम हैली नेशनल पार्क था और ये उत्तराखंड में स्थित है और ये नैनीताल में रामनगर में स्थित है। अगला प्रश्न है कि असम का प्रसिद्ध एक सींग वाला गैंडे वाला राष्ट्रीय उद्यान जो है वो कौन सा है? काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान, हिमिस राष्ट्रीय उद्यान या फिर नामदफा राष्ट्रीय उद्यान। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम में है और ये एक सींग वाले गैंडे के लिए प्रसिद्ध है। और अगर आपसे पूछा जाए कि भारत में सर्वाधिक हाथी जो हैं वो किस राष्ट्रीय उद्यान में पाए जाते हैं, तो इस प्रश्न का भी सही उत्तर होगा काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान। अगर आपसे पूछा जाए कि भारत का सबसे अधिक क्षेत्रफल वाला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है, तो वो है हिमिस राष्ट्रीय उद्यान और ये जम्मू कश्मीर में स्थित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी आग्नेय चट्टान है? बेसाल्ट चट्टान, चूना पत्थर की चट्टान, स्लेट की चट्टान या फिर ग्रेफाइट की चट्टान। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर आपका है वो है ऑप्शन ए, बेसाल्ट की चट्टान। बेसाल्ट की जो चट्टान है वो आग्नेय चट्टान का एक प्रकार है और आग्नेय चट्टान का जो निर्माण है वो ज्वालामुखी से निकले लावा से होता है। आग्नेय चट्टान जो होती हैं ये परत रहित चट्टानें होती हैं, इनमें जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं। उसके अलावा जो दूसरी प्रकार की चट्टानें हैं वो हैं अवसादी चट्टानें। तो जो अवसादी चट्टानें होती हैं वो परतदार चट्टानें होती हैं और उनमें जीवाश्म पाए जाते हैं। आग्नेय चट्टान और अवसादी चट्टान जो हैं ये समय और मौसम के कारकों के द्वारा परिवर्तित होकर रूपांतरित या फिर कायांतरित चट्टानों में परिवर्तित हो जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व की सबसे लंबी नदी है। ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं नील नदी, अमेजन नदी, यांगसी क्यांग नदी या फिर गंगा नदी। तो विश्व की जो सबसे लंबी नदी है वो है नील नदी, जिसका उद्गम स्थल है विक्टोरिया झील और ये अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। विश्व की दूसरी सबसे जो लंबी नदी और विश्व की जो सबसे बड़ी नदी है वो है अमेजन नदी, जिसका उद्गम स्थल है लेगो विलफेरो और ये ब्राज़ील में स्थित है। याद रखेंगे विश्व की सबसे लंबी नदी है नील, जबकि विश्व की सबसे बड़ी नदी है अमेजन। विश्व की तीसरी सबसे लंबी नदी है यांगसी क्यांग, जो कि चीन में स्थित है और ये एशिया महाद्वीप की सबसे लंबी नदी है। और अगर पूछें भारत की सबसे लंबी नदी तो वो है गंगा, जिसका उद्गम स्थल है गोमुख गंगोत्री, जो कि उत्तराखंड में स्थित है। और आपको पता होगा गंगा नदी का जो नाम है वो गंगा कहाँ से पड़ता है, तो भागीरथी और अलकनंदा ये दो नदियां हैं, ये उत्तराखंड में देवप्रयाग नामक स्थान पर आपस में मिलती हैं, यहाँ से इस नदी का नाम गंगा पड़ता है। अगर आपसे पूछा जाए कि भारत की सबसे लंबी नदी तो आंसर होगा गंगा, और अगर आपसे पूछा जाए कि भारत से होकर बहने वाली सबसे लंबी नदी तो आंसर होगा ब्रह्मपुत्र। दोनों प्रश्न में थोड़ा सा डिफरेंस है। अगर पूछते हैं कि भारत की सबसे लंबी नदी तो बात हो रही है उस नदी की जिसका उद्गम स्थल भारत में हो, अगर बात हो भारत से होकर बहने वाली सबसे लंबी नदी तो बात हो रही है उस नदी की जिसका उद्गम स्थल भारत में नहीं है लेकिन वो भारत से होकर बहती है। तो इस प्रश्न का उत्तर है ब्रह्मपुत्र, और ब्रह्मपुत्र नदी का जो उद्गम स्थल है वो है मानसरोवर, जो कि तिब्बत में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भूकंप की तीव्रता मापने का यंत्र। तो भूकंप की तीव्रता मापने का यंत्र कौन सा है? बैरोग्राफ, फिजियोग्राफ, सिस्मोग्राफ या फिर बैरोमीटर। प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी, सिस्मोग्राफ। सिस्मोग्राफ जो है उसे भूकंप की तीव्रता मापी जाती है। सिस्मोग्राफ पर रिक्टर स्केल लगा होता है जो भूकंप की तीव्रता को बताता है। उसके अलावा जो बैरोमीटर है, बैरोमीटर से वायुमंडलीय दाब जो है वो मापा जाता है। अगर बैरोमीटर का जो पाठ्यांक है वो तेज़ी से नीचे गिरता है तो ये किस चीज़ का सूचक है? अगर आपको पता हो तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगला प्रश्न है कि दक्षिणी गोलार्ध का सबसे लंबा दिन होता है 22 दिसंबर, 21 मार्च, 21 जून या फिर 23 सितंबर। तो दक्षिणी गोलार्ध का जो सबसे लंबा दिन है वो होता है 22 दिसंबर। अगला प्रश्न है कि विश्व में सर्वाधिक सोयाबीन का उत्पादन कौन सा देश करता है? संयुक्त राज्य अमेरिका, भारत, इंग्लैंड या फिर स्पेन। प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए, संयुक्त राज्य अमेरिका। विश्व में सर्वाधिक जो सोयाबीन का उत्पादन है वो करता है संयुक्त राज्य अमेरिका।
अगला प्रश्न है कि बिहू भारत के किस राज्य का लोक नृत्य है? राजस्थान, असम, तमिलनाडु या फिर उत्तर प्रदेश। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है असम। बिहू जो है वो असम का प्रसिद्ध लोक नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किस राज्य की कोई समुद्री सीमा नहीं है? राजस्थान, गुजरात, गोवा या फिर महाराष्ट्र। सही उत्तर है ऑप्शन ए राजस्थान। राजस्थान की कोई समुद्री सीमा नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस नदी, किसी नदी के प्रदूषण की माप की जाती है? बीओडी, प्रेरी, बायोम या फिर आर्सेनिक के द्वारा। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो आपका है ऑप्शन ए बीओडी। किसी नदी के प्रदूषण की जो माप है वो की जाती है बीओडी के द्वारा। अगला प्रश्न है कि वायरस से होने वाला रोग, वायरस यानी कि विषाणु से होने वाला रोग कौन सा है? जुकाम, टाइफाइड, टीबी या फिर मलेरिया। तो प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए जुकाम। जुकाम जो है वायरस या फिर विषाणु से होने वाला रोग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में कृषि को प्रभावित करने वाला मौसम का सबसे महत्वपूर्ण कारक है वर्षा, तापमान, आर्द्रता या फिर वायु। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए वर्षा। भारत में कृषि को प्रभावित करने वाला मौसम का सबसे महत्वपूर्ण कारक है वर्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब की गई थी? उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ तिहत्तर, उन्नीस सौ बयासी या फिर उन्नीस सौ अट्ठासी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी उन्नीस सौ तिहत्तर। भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य में गल्फ ऑफ मन्नार मैरीन राष्ट्रीय पार्क स्थित है? गुजरात, तमिलनाडु, अंडमान निकोबार या पश्चिम बंगाल। सही उत्तर है ऑप्शन बी तमिलनाडु। ठीक है, गल्फ ऑफ मन्नार जो मैरीन राष्ट्रीय पार्क है ये तमिलनाडु में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय प्रायद्वीप क्षेत्र में निम्नलिखित राज्य सम्मिलित हैं: उड़ीसा, छत्तीसगढ़ एवं आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक एवं आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा एवं आंध्र प्रदेश या महाराष्ट्र, गुजरात एवं गोवा। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन बी तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक एवं आंध्र प्रदेश। आपको पता होगा कि स्थल का एक ऐसा भाग जो चारों तरफ से पानी से घिरा हो उसे कहते हैं द्वीप, और स्थल का एक ऐसा भाग जो तीन तरफ से पानी से घिरा हो जिसके एक तरफ जमीन हो उसको बोलते हैं प्रायद्वीप। तो तमिलनाडु, केरल, कर्नाटक एवं आंध्र प्रदेश जो हैं ये भारतीय प्रायद्वीप के अंतर्गत आते हैं। अक्सर प्रश्न पूछ लिया जाता है कि भारतीय प्रायद्वीप में बहने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो वो है गोदावरी, जिसका जो उद्गम स्थल है वो है त्र्यंबकेश्वर, जो कि नासिक महाराष्ट्र के पास में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पर्यावरण अध्ययन किसका एकीकरण है? पारिस्थितिकी, विषाणु विज्ञान एवं विज्ञान का, विज्ञान, सामाजिक अध्ययन एवं पर्यावरण शिक्षा का, विज्ञान एवं सामाजिक अध्ययन का, या पर्यावरण विज्ञान एवं सामाजिक अध्ययन का। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है आपका ऑप्शन बी विज्ञान, सामाजिक अध्ययन एवं पर्यावरण शिक्षा का। अगला प्रश्न है कि विश्व में सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला देश है? रूस, चीन, इंग्लैंड या फिर स्पेन। सही उत्तर है ऑप्शन ए रूस। विश्व में जो सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला देश है वो है रूस। अगर पूछें कि एशिया में सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला देश कौन सा है तो वो है चीन।
अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन हमारे पर्यावरण के अपघटन के लिए उत्तरदायी नहीं है, यानी कि जिससे पर्यावरण को नुकसान नहीं पहुंचता है। ठीक है, तो ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं वनरोपण, ठोस अपशिष्ट फेंकना, वनोन्मूलन या फिर जीवाश्मी ईंधन का उपयोग। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है वनरोपण। ठीक है, वनरोपण यानी कि पेड़ों को लगाना। तो पर्यावरण के अपघटन के लिए जो उत्तरदायी नहीं है वो है आपका ऑप्शन ए वनरोपण। अगला प्रश्न है कि किसी व्यक्ति को उसके पड़ोसी ने चार किलो आंवला दिए हैं एवं वह उनसे मुरब्बा बनाना चाहता है तो उसे किस तकनीक को अपनाने की जरूरत है? संरक्षण, परिरक्षण, अपघटन या फिर पाश्चरीकरण। तो इसमें जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका ऑप्शन बी परिरक्षण। ठीक है, तो आ, आपको पता होगा कि जो खाद्य पदार्थ हैं तो उनको बेंजोइक एसिड के द्वारा जो है परिरक्षित किया जाता है लंबे समय तक खाने के लिए। और इसके अलावा जो है नमक आ, या फिर जो है शक्कर का प्रयोग करके भी जो है वो खाद्य पदार्थों को संरक्षित किया जाता है। दूध को संरक्षित करने के लिए पाश्चरीकरण का प्रयोग किया जाता है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि पृथ्वी पर ऊर्जा का प्रमुख स्रोत है। तो पृथ्वी पर ऊर्जा का प्रमुख स्रोत क्या है? वायु, सूर्य, पौधे या फिर जानवर। प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी सूर्य। पृथ्वी पर ऊर्जा का जो सबसे प्रमुख स्रोत है वो है सूर्य। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी घोंसले का निर्माण नहीं करता है? कोयल, कौवा, गौरैया या फिर बुलबुल। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए कोयल। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन महासागर अफ्रीका के पूर्व में एवं ऑस्ट्रेलिया के पश्चिम में स्थित है? प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, अटलांटिक महासागर या फिर दक्षिणी महासागर। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है आपका ऑप्शन बी हिंद महासागर। हिंद महासागर जो है वो अफ्रीका महाद्वीप के पूर्व में एवं ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के पश्चिम में स्थित है। आज का अगला प्रश्न है कि रेशम की रासायनिक प्रकृति किस प्रकार की होती है? तो रेशम की रासायनिक प्रकृति कैसी होती है? ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा एवं वसीय अम्ल। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन ए प्रोटीन। रेशम की जो रासायनिक प्रकृति है वो प्रोटीन की होती है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक करें ताकि हम इस तरह के और वीडियोस बनाते रहें, और आप इस वीडियो को फेसबुक एवं व्हाट्सएप पर भी शेयर कर सकते हैं। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं। तो आज के लिए इतना ही, देखते रहिए आरजी स्मार्ट क्लास। धन्यवाद।